मुवी की शुरुवात में हम एक थॉमिस नाम के लड़के को देखते हैं जो एक सुनसान देजर्ट में कहीं जा रहा था और उसके सामने एक बेड़ था जिसपे एक सुन्दर सी राजकुमारी लेटी हुई थी और वह उस राजकुमारी के पास जाता है उसे उठाने के लिए लेकिन जैसी है वह उसको उठाने की कोशिश करता है तब ही उसका हैड़ एक होने लग जाता है और उसे सब कुछ बलर सा दिखाई देने लग जाता है उसे अजीबो गरीवे आवाज आती हैं जिसे किसी डेमन की होगी और इसे एक ओल्ड गोस्ट हाउस चैसा दिखाई दे लेता है और इससे बहुत ज्यादा स्ट्रेस में चले जाता है तब ही उसकी आंखे खुलती है इसका मतलब वह एक सपना देख रहा था और यह सपना वह काफी दिनों से देखे जा रहा था ठामस एक पेंटर था लेकिन वह अपने इन सपनों की वजह से अपने करियर में फो रहा है वहीं थामस बोलता है कि पुराने जमानों में से डेमन के साथ कनेक्ट किया जाता था बोलते थे कि जब देमन तुमसे कुछ देना चाता है तो ऐसे होता है जिस पर डॉक्टर कहती है यह सब तुमारा वहम है और तुमारी कोई डिजायर किसी लड़की को लेकर जो भी complete नहीं हो पाई है तब यह सब हो रहा है जिससे Thomas और ज्यादा frustrate हो जाता है और वह बिना कुछ कहे वहां से चला जाता है वह बैंच में बैठके कुछ paint कर रहा था तब ही वह दिखता है कि जाड़ियों के पीछे कोई जा रहा है और उसे उसे समय प्रौपटी agreement कोना कॉल आता है और बोलता है कि आपके हैंकल ने आपके लिए प्रौपटी रखी वी है वह मर ने फोटो को देखता है उस जगा की तो काफी हैरान हो जाता है क्योंकि यह तो ही हाउस था जो उसके घर में आता था जिससे और ज्यादा शौक हो जाता है और वह इस घर में जाना चाहता था क्योंकि इसी की वज़े से काफी परिशान रहता था अब जब घर आता है तो सबसे प तुम्हारी भलाई चाहते हैं और वह बोलते हैं कि तुम केसर गार्डन से कनेक्टेड हो और वह बताता है कि हम जो मेल केसर हैं वहां कर्स से लिंक है लेकिन वह कौन सा कर्स है वह बताया नहीं गया होता है और वह बोलता है कि तुम केसर ब्लड लाइन होने के वज़े से केसर garden के कोई भी दर्वाजे बड़ी असानी से खोल सकते हो और उसमें एक warning भी लिखी थी कि तुम्हें कि एक basement में दर्वाजा मिलेगा जिसे नहीं खोलना है और यह तुम्हारे भले के लिए है फिर वह वहां के लिए चला जाता है उसके पास की नहीं थी तो वहां का दर्वाजा तोड़ देता है जब अंदर आता है तो घर काफी पुराना सा था और बहुत बधाल जैसा था और वहां पे बहुत सारे skeletons और dummies पड़े होई थे जो भी टूटे फूटे थे जो एकदम दिखने में घोस सीन जैसा दिखाई दे रहा था और उसे तब ही लगता है कि कोई उसे देख रहा है फिर जब वह नीचे और घर को explore करता है तो देखता है कि basement के दर्वाजा अपने आप बंद हो गया जब वहां देखने आता है तो सब एक आदमी सा दिखाई देता है पर जब उपर आता तो उसे कोई नहीं दिखता फिर वहां उसे property की agent लिंडा दिखाई देती है और लिंडा बातों में उसके uncle का later के बरें पूछती है जिससे Thomas को थोड़ा अजीब लगता है फिर लिंडा उसे sorry भोलके वहां से चले जाती है वहीं जब वह सोया होता है तो उसे फिर से उस लड़की का ख्वाव आता है जब वह उसके पास जाता है तो इस बार उसे उठा देता है जिसमें वह बोलता है कि मुझे यकिन नहीं हो रहा है कि मैं न देख रहा हूँ जिस पे वह बोलती है कि मेरा नम Princess Rose है और मुझे sleeping beauty के नाम से जाना जाता है और तुम real world में इसलिए लग रहा है क्योंकि तुम real world में मेरे पास आ गए हो और मैं कब से तुम्हारा wait कर रही थी तभी वैस Thomas के पास जाने लगती है तो पीछे देखके डर जाती जिस पर उठ जाता है और sleeping beauty उसे जाने को मना करती है लेकिन Thomas उड़ जाता है और उसे उसी समय sleep paralysis हो जाता है जिससे वो move नहीं कर पाता है और तभी एक demon उसके blanket के अंदर से आता है और उसे डराने लग जाता है वहीं उसकी आंके दुबारा खुलती है इसका मतलब वो फिर से सपना देख रहा था अब डूर में कोई नौक करता है तो जब बहार आके देखता है तो उस घर का केर टेकर था वह इस घर के बारे में जानकारी लेने के लिए आया था कि घर सही है करके तब ही Thomas उस घर के बारे में पूछता है तो घर का केर टेकर बोलता है कि यह घर बहुत स्ट्रेंज है यहां बहुत सारे लोग आए पर सब अचानक कहीं गुम हो जाते है यहां पुलिस भी आई पर उन्हें कुछ नहीं मिलता है तो वो इस बात को जानने के लिए घर को और एक्स्प्लोर करता है और बेस्मेंट में उसे एक इंशन दर्वाजा मिलता है जिसे खोलने की काफी कोशिश करता है पर उससे खुलता नहीं है फिर वह उस गहां के एडमिन ब्लॉक आता है ताकि उस घर के बारे में जान सके और वहां पर वो रिसर्च करके उसे एक लेटर जैसा मिलता है और एक मैप मिलता है और उसमें कुछ लिखा हुआ था कुछ इंशन लैंगवेज में जो उसे समझ में नहीं आ रहा था तो उससे समझाने की कोशिश करता है तभी उसे अचानक से फिर से पैनिक अटेक हो जाता है और उसे फिर से वही बलर सा वीशन दिखाए देने लग जाता है उसे फिर से वही डैमन दिखने लग जाते है पर वह फिर से अचानक से उठ जाता है जैसे मनलो उसे कुछ हुआ ही नहीं था फिर वह लिंडा के पास था तो लिंडा को बोलता है कि इस लैटर में जो रैटिंग है और तुमारी रैटिंग बिल्कुल मैच है तो तुम अगर इस जगह के बारे में कुछ जानती हो तो मुझे बता सकती हो जिस पे लिंडा बोलती है कि मेरा भाई इस जगा गया था पर कभी वह वापिस नहीं आया और यहां ऐसे पचास से भी लोग जा चुके हैं पर वो कभी वह वापिस लाटके नहीं आये हैं जिस पे थॉमस बोलता है कि मुझे तुमारी हेल्प चाहिए वहीं बाते बातों में तो हम इसको फिर से पैनिक अटेक होने लग जाता है तो लिंडा उसे डॉक्टर के पास लाती है और डॉक्टर बोलता है कि इसे पैनिक अटेक आया है और वह फिर से सपने में उस प्रिंसिस रोस को दिखता है जिसमें वो बोलती है कि तुम ही हो जिससे मैं कर्स हूँ और वह उसे एक डैमन के बारे में बताती है बोलती है कि उसी डैमन ने मुझे कर्स दिया था और यह जब तक कर्स रहेगा जब तक तुम मुझे नहीं मिल पाओगे और इंट देती है कि तुम्हारी ब्लड लाइन एक ऐसी चीज है जो मुझे जगा सकती है और इस घर के सारे दर्वाजे खोल सकती है तुम्हारे जगाने का टाइम आ गया है तुम्हें जल्दी से मेरे पास आना होगा और ये बोलके वो वहाँ से चले जाती है वही लिंडा अब उसको बोलती है कि जब मैं तुम्हें केसर गार्डन में वापिस लाई तुम अपने आप ये सही होगे जैसे मान लो तुम्हें कुछ हुआ ना हो फिर वह लैप्टॉप मैं उसे अपने भाई की फोटो दिखाती है और बोलती है कि मेरा भाई अपनी फ्रेंट के साथ आया था डेयर के लिए पर वो तब से मिसिंग है और अभी तक वापिस नहीं आया है और मैं तब से अपने भाई को ढूंड रही हूँ फिर वो बताती है कि केसर फैमली की हिस्ट्री काफी अजीब है यहां हमेशा जो मेल केसर होते हैं उनकी मृत्यू या तो सुसाइड होती है या तो फिर एक्सिडेंट होती है और इससे भी खतरनाक बात तो यह है कि यहां पर कभी फीमेल केसर के बारे में से कुछ हिस्ट्री समझ में नहीं हाई है वह बोलती है कि ये घर किसी कर्स से है जिसे थामस बोलता है कि इससे बचने का कुछ तरीका होगा तो वह उसे उसकी bloodline के बारें बताती है जिसे थामस को याद आता है कि उसके अंकल ने भी bloodline करके बोला था तो वह लिंडा को उसी basement वाले दर्वाजे पे ले जाता है लिंडा भी उसे खुलने की कोशिश करती है पर उससे नहीं खुलता है तो थामस अब अपने blood से उसके उपर लगाता है जिससे दर्वाजा अपने आप खुल जाता है जैसी वो दर्वादा ओपन करते हैं तो उन्हें एक पुरानी सी बुक मिलती है जिसमें कुछ लिखा हुआ था पर उनको बुक में कुछ समझ में नहीं आता क्योंकि काफी इंशिंट लैंग्विज थी और उसको कुछ पेजस मिलते हैं तबी वहाँ पे एक ममी उन पे आके हमला कर देती है और वो दोनों अपनी जान बचा के वहाँ से भाग जाते हैं और उसने वहाँ अपने दोस्त रिचर्ड को बुलाया हुआ था रिचर्ड एक पैरनॉर्मल इंवेस्टिगेटर था फिर लिंडा रिचर्ड और थामस को अपने घर ले जाती है वहाँ जाके उसने केसर गार्डन के बारें बहुत सारी जानकरी खटी करी थी और उनके फोटोस लगाई वी थी जिस पे थामस बोलता है कि यह सब देख के तो किसी डेमन ये डेविल के बारें बॉला जाता है और कुछ लोग इस पे बिलीव करते हैं اور कुछ लोग नहीं करते हैं पर यह हमारे आज पास ही है और वह बोलती है कि थामस इस केसर गार्डन से लिंक है और अगर ज़्यादा देर तक इस घर से दूर रहेगा तो उसकी मेरत भी हो सकती है और इसलिए उसको ऐसे डैमन्स के ख्वाब भी आते हैं वहीं थॉमस को यह सब सुनके अच्छा नहीं लग रहा था तो वह जाके खुद ही उस बुक के बारे में देखने लग जाता है जब बुक को एक्स्टोर करता है तो उसे एक पिक्चर दिखती है जिसे वो फिर से लिंडा और रिचरड को दिखाता है और बोलता है कि मैं केसर कारडन से लिंक नहीं हूँ मैं प्रिंसेस रोस से लिंक हो क्योंकि वो ही मेरे ख्वाब में आती है और बताता है कि जब मैं इस घर में पहली बार आया था और तब मैंने उसे पहली बार जगा दिया था और उसे अपनी और रोस के बारे में बताता है जो उनके बीच में कनवसेशन होती है जिससे रिचर्ड बोलता है अगर इस कर्स को तोड़ना होगा तो तुम्हे उसको उठाना होगा फिर वो बुक देखकर बोलता है कि मुझे ये समझ में नहीं आ रही है तो बुक के वारे में जानने के लिए वो लिंडा के एक दोस्त के पास जाते हैं तो उस पे वो डैमन उसको वहीं अटैक कर देता है और अब उसको मार देता है, वही थॉमस जब उठता है तो देखता है कि book में थोड़ा convert हो चुक है जिसमें Linda बताती है कि ये तुम्हारे अंकल ने लिखा है और बोला है कि मेरे को पता नहीं कि ये मैं सही कर रहा हूँ पर गलत पर मैं एक ब्राइड को एक डैमन के लिए सेक्रिफाइस करने जा रहा हूँ जिस पर थामस बोलता है कि उसमें ऐसा क्यों लिखा था जिसमें रिचरड बोलता है कि एक प्रिंसस थी जो अपनी ब्यूटी के लिए नाम से जानी जाती थी लेकिन एक डैमन ने उसे कर्स दे दिया और एक निडल लगने के वज़े से वो हमेशा के लिए सो गई और बोलता है कि अगर ये प्रिंसस असली है तो फिर क्या किते हैं उसे तुम्हें जगाना चाहिए और तब ही ये कर्स तूट सकता है अब थामस काफी देर से उस जगा से दूर था तो उसे फिर से पैने कटेक आने लग जाता है तो लिंडा और रिचरड उसे फिर से उस केसर गार्डन में ले आते हैं जब अंदर आते हैं तो देखते हैं कि घर की केरे टेकर की देर्थ हो गई है और उन्हें उसे फिर से उसी बेस्मेंट की तरफ ले जाता है वो अपने बलड से उस धरवाजे को ओन करता है उन्हें डैमन मिलता है जिससे रिचरड एक मैजिकल स्पेल बोलता है प्रिंसस रोस के पास पहुच जाता है और उसे उठाने के कोशिश करता है पर वो उठ नहीं रही थी तो उसे याद आता है तो अपने होट से बलड काटता है और प्रिंसस रोस को किस करता है जिससे वह उठ जाती है और उठते ही उसे thank you बोलती है और फिर जैसे ही वा उसके पास आती है और अपनी eyes open करती है तो उसकी आखे पूरी black हो गई थी इससे एक बात यह पता चलती है कि वो कोई प्रिंसस नहीं रही है जबकि प्रिंसस अब demon बन चुकी है और यह सब उसने जान मुझके करा जिससे वह कुछ बोलती है कि तुमने तो मुझे बचा दिया लेकिन अब तुम्हारा पता नहीं क्या करूंगी और उसे एक धका मारती है जिससे उसे काफी चोड़ लगती है और कुछ magic करने लग जाती है इससे थॉमस को बहुत सैड होता है क्योंकि वो सोचता है जिसके लिए मैंने इत्ती स्ट्रागल करी जिसको मैं अपना dream girl सोचता था वो असली में कोई princess नहीं है बलकि एक demon है वही princess बाहर आती है तो इस demon को मार देती है और उसका दिल निकाल लेती है रिचर्ड बाहर आता है और बोलता है इसको मार दो ये एक demon है जिस पर लिंडा उसे मारने जाती है पर demon उसे अपने हाथ से उठा देती है वो उसे मारने ही वालिती पर छोड़ देती है और बोलती है कि मैं तुम्हे अत्ती असानी से नहीं मार सकती मैं तुम्हें दिखाऊंगी कि मैं क्या क्या कर सकती हूँ और उसके बाद वे एक गहरी सांस लेती है जिससे वहाँ एक ब्लैक स्मोक आने लग जाता है और वो दोनों वहाँ से चले जाते है वही उसके कंप्यूटर में पूरा कर्स के बारे खुलने लग जाता है उसमें दिखा था कि डैमन्स को मेल केसर्स का बलड बहुत पसंद होता है और उसी को ही सक करते है और उनके पहचानिये होती है कि उन्हें पहले पैनिक अटेक आता है फिर उन्हें डैमन्स दिखाई देने लगते हैं और उनकी आवाजे आने लग जाती है और ये सब थॉमस के साथ भी हो रहा था क्योंकि वो भी केसर ब्लड लाइन का था और उन्हें ख्याल रखना होगा क्योंकि इसी डैमन के कॉंटेक्ट में ना आए और डैमन ये सब पूरी दुन्या को तबहा करने के लिए भी कर सकती है अब हम आखरी में देखते हैं कि प्रिंसेस रोल उसे एक ऐसी जगा ले आए जहां कोई नहीं है वो इसके ब्लड से और कुछ मैजिक करते हुए बोलती है कि अब डैमन के जागने का समय आ गया है और हमारी मूवी यहीं खतम होती है अगर आपको अच्छी लगी प्लीज डू लाइक, शियर, सब्सक्राइब